मैं RSS के लोगों को भी अपील करूंगा, आप यूं तो बड़ी बातें करते हैं कि हम बड़ा साफ सुथरा समाज देने के लिए बात करेंगे, प्रधानमंत्री तक बात करेंगे, तो यहां कहां सोई है RSS? इससे पहले आप स्टेट क्या है, आप स्टेटहुड दें हम। जो रोहित शर्मा के आका सेक्रेटरीट के अंदर बैठे हैं वो उसको आज बचाने का काम कर रहे हैं और उन्होंने शरेआम धांधलियां की हैं। जो स्टेट लैंड थी, मेरे पास फोटो मौजूद है, रोहित शर्मा के आने से पहले जहां जहां स्टेट लैंड के बोर्ड लगे थे वो सब गायब होके वहां पे कॉलोनियां कट रही हैं। खसरे कहीं के दिखाए जा रहे हैं, फर्द कहीं के कट रहे हैं। कोर्ट से स्टे ऑर्डर है, कोर्ट से स्टे ऑर्डर है, फलाना खसरा नंबर का फर्द नहीं काटा जाएगा, उसकी रेड एंट्री की जाएगी। लेकिन रोहित शर्मा उसका फर्द काटता है क्योंकि वो पैसे खाता है मोटे। क्या मुझे समझ नहीं आती ये जेके एस करके उसके बाद अपने बच्चों को क्या शिक्षा देंगे कि हम कैसे माँ बाप थे। आप कैसे अपने बच्चों को मॉरल वैल्यूज देंगे जब आप खुद करप्शन में लिप्त होगे। हम डंके की चोट पे कहते हैं, एक रुपए की भी हेरा फेरी अगर मेरे पॉलिटिकल कैरियर में हो तो मैं जनाब ये स्टेट छोड़ दूंगा।
अब नाजरीन, आपका मेज़बान शहराज आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं the Typewriter. इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डीडीसी मेंबर तरन, Taranjeet Singh Tony जी, जो कि इस वक्त आम आदमी पार्टी के चेयरमैन हैं माइनॉरिटीज़ के ऑल जे एंड के के। सबसे पहले वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया जी आपका बहुत।
टोनी जी, एमसीडी इलेक्शन को पंद्रह साल बाद दिल्ली ने वहाँ पे बीजेपी की जो हुकूमत थी उसको ख़त्म किया, उसको आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, दिल्ली हमेशा देश को दिशा देता है और दिल्ली ने एक दिशा दी है, दिल्ली ने एक दिशा दी है कि पूरे हिंदुस्तान के लिए कि बीजेपी ने पंद्रह साल जो कुशासन किया दिल्ली के अंदर, सिर्फ गंदगी फैलाई, चाहे वो गलियों में हो, चाहे करप्शन की हो, चाहे लूटमार की हो, वो एक गंदगी फैलाई है। उसका अंत किया लोगों की उज्जवल सोच ने। वही लोग थे, बाहर से नहीं आए थे, वही लोग थे, उन्होंने एहसास किया कि हमसे गलती हो गई है। जिस शख्स ने अच्छे स्कूल बना के दिए हैं, जिस शख्स ने उनको अच्छे हॉस्पिटल बना के दिए हैं, जिस शख्स ने उनको मुफ्त बिजली, मुफ्त पानी दिया है, जिस शख्स ने उनकी माता बहनों की दिल्ली जो, जो उनकी माताएं बहनें हैं उनके लिए सफ़र जो है फ्री किया है, तो उन्होंने देखा कि अगर एक शख्स हमारे लिए इतना कुछ कर सकता है, वो ज़रूर ज़िंदगी जो दिल्ली के अंदर गंदगी के ढेर पड़े हैं जो बीजेपी ने लगवाए हैं, और आ, उसको साफ करने के लिए कोई कोशिश नहीं की गई। अफसोसजनक ये बात थी। उसको बालातर रख कर एक सब चीज़ों को उन्होंने हिंदू मुस्लिम की सियासत को नज़रअंदाज कर दिया। उन्होंने हर वो चीज़ को नज़रअंदाज करके, जिसके ऊपर जुमलेबाजी को भी नज़रअंदाज करके उन्होंने आम आदमी पार्टी को ये जो है गिफ्ट दिया है न्यू ईयर का।
अभी भी बात करें बीजेपी की, भाजपा कहती है एमसीडी का इलेक्शन तो हमारे हाथों से चला जाए, लेकिन मेयर जो होंगे वो बीजेपी के ही बनेंगे।
देखें, ये ये एक धौंस होगी। आप फ्री एंड फेयर सिस्टम में यकीन नहीं करते हैं। जम्मू के अंदर देखा एमसीडी जो यहाँ के मेयर चुनना था, जब इनको लगा कि वो जो मेयर जो है अगर बैलेट डाला गया तो हार जाएगा इनका, तो इन्होंने बोला हाथ खड़े करो। इनको अपने ही लोगों पे विश्वास नहीं था। तो वैसे है, अब ये कोई भी हथकंडे और किसी भी हद तक जा सकते हैं, लेकिन रब ने चाहा तो मेयर जो है मेयर जो है वो आम आदमी पार्टी का बने।
दिल्ली के साथ में जहां हिमाचल प्रदेश में भी इलेक्शन थे, गुजरात में भी इलेक्शन थे। हिमाचल में तो आम आदमी पार्टी इतनी मजबूत नहीं लग रही थी, लेकिन लग रहा था गुजरात में आम आदमी पार्टी बीजेपी को नेक टू नेक टक्कर देगी, लेकिन वैसा कुछ भी नहीं हुआ, वो कहीं कंपटीशन में ही नहीं आए।
नहीं, वो मैं आपको एक और बात कहूँ, देखें, बहुत सारी ऐसी जगहें रही जिसका संज्ञान लिया गया कि पाँच बजे के बाद तक वोटिंग होती रही और बारह से पंद्रह परसेंट तक वोटिंग हुई है। अब मेहरबानी है ईसीआई की बीजेपी पे या बीजेपी की मेहरबानी है ईसीआई पे, कोई समझ नहीं आ रहा। तो वो कैसे चुनाव हो, पाँच बजे के बाद कैसे वोटिंग होगी? बहुत सारी बातें ऐसी हैं। मैं अभी आपको एक वीडियो दिखाऊंगा कि एक आदमी आ रहा है, अंदर आ रहा है, चुनाव हो रहा है, वो वोट दबाई जा रहा है और दो लोग बिना बटन दबाए जा रहे हैं, बटन कोई और दबाई जा रहा है। तो वो गुजरात की ही वीडियो है। तो यूँ बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको आप कह सकते हो। और दूसरा, आज हिंदुस्तान में वक्त आ गया है कि एक बात की मैं आपको बात कर दूं, अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन में विश्वास करती है भाजपा, तो जिस तरह अमेरिका में बैलेट का है चलन, बैलेट ही वापस आना चाहिए। ये मशीन भरोसे लायक नहीं है आज भी।
केजरीवाल जी अक्सर भविष्यवाणी करते थे, पंजाब को लेके भी की, दिल्ली को लेके भी की, सारी की सारी उनकी सच बैठी, लेकिन गुजरात को लेके कांग्रेस पे उन्होंने एक भविष्यवाणी की थी, इस बार वो कहीं ना कहीं उस हद तक नहीं जा सकी।
देखें, कई बार अंदाज़ा गलत भी निकलता है, हो सकता है, लेकिन आ, फिर मैं आपको ये कहूँ कि हमारा वो पहला चुनाव हम गुजरात में लड़ रहे थे, लोगों का जो वर्डिक्ट आया है उसका हम शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें वहाँ पे हमारे जो है पांच विधायक बने हैं। और बाकी There is always a room for improvement. तो मैं समझता हूँ कि पार्टी को और मेहनत करनी पड़ेगी और जी जान से अपने कार्यशैली को और लोगों तक पहुंचाना पड़ेगा, अपनी आवाज़ को लोगों तक पहुंचाना पड़ेगा। देखें, और दूसरी तरफ जब आप बात कर रहे हैं, एक होम स्टेट उनकी थी और उस होम स्टेट के प्राइम मिनिस्टर थे और अमित शाह वहाँ से, मैन मशीनरी सब तरह का ज़ोर। हमारा तो यहाँ तक रहा कि हमारा कैंडिडेट ही अगवा कर लिया गया और कैंडिडेट को अगवा करके तो दोबारा वो जब लाया गया तो पुलिस साथ लेके जाती है और उसको बोलती है कि भाई विड्रॉल भर दो, आप विड्रॉ कर जाओ। तो आप समझ सकते हो कि किस तरह के हालात से निकल के पाँच भी लाई हैं।
बात करते हैं जम्मू कश्मीर आम आदमी पार्टी की। जब आम आदमी पार्टी की वेव आई, उस वक्त बहुत से लोग आम आदमी पार्टी में शमूलियत करके आए। उनमें बलवंत सिंह मनकोटिया जी थे, हर्षदेव सिंह जी थे, सतवीर सिंह मनहास थे, जो कि बीजेपी के बहुत ज़्यादा खिलाफ बोलते थे, लेकिन अचानक ही दोनों पार्टी छोड़ के चले गए। क्या कुछ था पार्टी के अंदर ऐसी गड़बड़ थी जो उन्हें महसूस हुआ और छोड़ के चले गए?
नहीं, नहीं, बड़ी सीधी सी बात है। देखें, दोनों कज़न्स हैं, हर्षदेव जी और वो आपस में उनकी रिलेशंस हैं, तो मुझे लगता है उनकी और हर्षदेव की एक जगह बैठक नहीं हो सकती थी। तो उन्हें उन दोनों का वो पार्टी की कोई वजह नहीं थी, बेसिकली उन दोनों का ही वो, वो मनकोटिया का शुरू से ये था कि अगर हर्षदेव आएंगे तो मैं चला जाऊंगा, तो ये वो पहले भी बोला करते थे, तो जब वो आए तो उसके बाद वो चले गए।
मतलब कहीं ना कहीं ऐसा तो ना सीएम फेस वो बन जाएगा। अब अफवाह ये भी चल रही है हर्षदेव सिंह जी भी जल्द से जल्द चले जाएंगे, क्या लगता है छोड़ेंगे आप?
मैं, मुझे लगता तो नहीं है ऐसी कोई बात ये, लेकिन हवाएं, हवाओं में शोशे चलते हैं और बीजेपी का काम है शोशे चलाना, ऐसी कोई बात है नहीं।
केजरीवाल जी जम्मू कश्मीर वाली साइड कब आएंगे? कब यहाँ पे जम्मू कश्मीर में आम आदमी पार्टी अपने आप को मजबूत करने की कोशिश करेगी?
अब केजरीवाल जी इलेक्शन से फ्री हो चुके हैं, लेकिन देखें जल्दी ही मुनासिब वक्त देखते ही कश्मीर का दौरा होगा।
क्या जम्मू कश्मीर में आम आदमी पार्टी का कोई वजूद है?
नहीं, क्यों नहीं है, ये वजूद है तो हम भी यहाँ बैठे हैं।
बात करें भाजपा की या बाकी पॉलिटिकल पार्टी की, जब वो किसी को निशाना कसते हैं, ज़्यादा निशाना उसको करते हैं जो उनके कंपटीशन में होता है। बीजेपी जम्मू आम आदमी पार्टी को नेशनल लेवल पे तो बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ कर रही है, लेकिन जम्मू कश्मीर में आम आदमी पार्टी का ना ही बीजेपी इतना नाम लेती है, ना ही एनसी, ना ही दीगर पार्टी। क्या उनके सामने कंपटीशन में आम आदमी पार्टी नहीं है?
ये तो वक्त बताएगा। अब हम भी कौन सा उनका जितना नाम लेते हैं, हम भी नहीं समझते वो हमारे कंपटीशन में। तो ये है कि अभी there are too many slips between the cups and the lips, अभी बहुत वक्त है, जब दरिया पास आएगा तो फिर उस वक्त क्रॉस करेंगे, अभी तो दरिया दूर है।
इलेक्शन होंगे, अगर अलायंस करना पड़ा आम आदमी पार्टी को तो
अलायंस नहीं करेगी आम आदमी पार्टी।
अभी तक तो उन्होंने कि जो उनकी हिस्ट्री कहती है तो उन्होंने किसी से अलायंस किया नहीं है। आगे लीडरशिप की है बात, वो लीडरशिप उस वक्त क्या समझती है, कैसे समझती है, क्या उनके दिल में आता है, वो फिर लीडरशिप डिसाइड करेगी।
जम्मू कश्मीर में आम आदमी पार्टी क्या क्या चीज़ें लेके आना चाहती है? क्योंकि जो बिजली पानी का मसला चल रहा था, अपनी पार्टी ने भी वही चीज़ें कह दी, हम भी बिजली फ्री देंगे, पानी फ्री देंगे, अच्छी एजुकेशन देंगे। अब लग रहा है आम आदमी पार्टी अपनी
मैं एक बात मैं आपको कह दूं, हर हर पार्टी की कोई ना कोई यूएसपी होती है। अब जैसे बीजेपी की है तो बीजेपी क्या है कि हिंदू मुस्लिम की राजनीति करनी है, काम करने की ज़रूरत ही नहीं है। वो नफरत ही इतनी फैला देंगे कि एक तबका जो उस अंधभक्ति में बह जाएगा। उनको एक बड़ा आसान रास्ता मिल गया, जुमले देने हैं और काम कोई नहीं करना।
अपोजिशन कहती है सावरकर पॉलिसी जो है बीजेपी इंप्लीमेंट करी। आपको लगता है जम्मू कश्मीर में सावरकर पॉलिसी इंप्लीमेंट हुई है?
नहीं, हम कहते हैं कि हिंदुस्तान में नहीं चाहिए सावरकर पॉलिसी, वो तो माफ़ीनामा था, तो हम माफ़ीनामे के खिलाफ हैं। जिन्होंने अंग्रेज़ों से माफ़ियाँ मांगी हैं, तो मैं नहीं समझता हूँ कि वो वाली कोई पॉलिसी ऐसी लागू होगी जम्मू कश्मीर में या हिंदुस्तान में। उनका अपना है, वो अप, वो सावरकर को पूजते हैं, वो पूजें, हम अंबेडकर को पूजते हैं।
मैं केजरीवाल जी भी कहीं ना कहीं अब वो उस राजनीति पे आ गए हैं, कम्युनलिज्म पे, जिस तरह से उन्होंने नोट पे कहा फोटो लगना चाहिए, वहाँ पे अंबेडकर की बात भी कर सकते थे। अब लग रहा है वही जो भाजपा की सियासत थी वही केजरीवाल जी भी कर रहे हैं।
वो उन्होंने एक विचार व्यक्त किया, उसको कोई फॉलो नहीं किया, लेकिन उन्होंने कहा कि भाई इनकी कट्टरवादता जो सोच है, अगर ये इतनी कट्टरवाद है तो ये भी करके देख सकते हैं। वो वैसे की बात है, वो कोई इतनी ज़्यादा डांस सीरियसली बात नहीं थी।
जम्मू कश्मीर में मेन मसले क्या होंगे अगर आम आदमी पार्टी की सरकार आती है सत्ता में?
The best of the education in the world जो है वो आपके स्कूलों में दी जाएगी, फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चों को पढ़ाया जाएगा। The best of the health infrastructure जैसे दिल्ली के अंदर है वैसा प्रोवाइड किया जाएगा।
Health system.
अगर ज, अ, लोगों ने मौका आम आदमी पार्टी को दिया तो best of the infrastructure, best of the health जो केयर सिस्टम जो है वो आपको दिया जाएगा मोहल्ला क्लिनिक के ज़रिए। और सबसे बड़ी बात, आपको इन दो चीज़ें जो हम समझते हैं कि किसी भी मुल्क को ऊपर उठाने के लिए सबसे बड़ी चीज़ है कि आप गरीब का बच्चा अगर पढ़ जाएगा, वो अगर आईआईटी कर लेता है, आईएएस कर लेता है अच्छी पढ़ाई करके, उसकी तो गरीबी ख़त्म होगी ना फिर। बस यही दो, पढ़ाई ही एक ऐसी चीज़ है जिससे गरीबी ख़त्म होगी। अनपढ़ता जो है वो अंधभक्ति को जन्म देगी। सो बिल्कुल बेसिक जो जड़ है गरीबी ख़त्म करने की वो है कि एजुकेशन।
उस पर तरजीह दी जाएगी। और दूसरा है स्वास्थ्य, दोनों दो ही चीज़ें चाहिए।
बात करते हैं इस वक्त जो जम्मू कश्मीर के हालात हैं, डेली वेजर्स प्रोटेस्ट पे हैं, जो कश्मीरी पंडित जो वो भी प्रोटेस्ट पे कभी आ जाते हैं, इनोसेंट किलिंग्स कश्मीर में हो रही हैं, बाकी जेके एसएसबी स्टूडेंट्स के स्कैम, हर जगह हर जगह आंदोलन ही आंदोलन हो रहे हैं। आंदोलन उस वक्त होते हैं जहां आपकी सरकार में सुनवाई नहीं होती। क्या ऐसा ही कुछ जम्मू कश्मीर में चल रहा है कि जम्मू कश्मीर के किसी भी इंसान की कहीं भी कोई सुनवाई नहीं है?
देखें, सुनवाई वाकई नहीं हो रही और मैं लेफ्टिनेंट गवर्नर महोदय से ये कहूँगा कि जनाब आप अपनी सरकार को थोड़ा सा इसकी लगामें कसें जो आपकी ब्यूरोक्रेसी है। ये आपकी बातों को नीचे तक अमली जामा नहीं पहनाती है, ये आपकी बात को हास्यप्रद बना देती है। आप स्लोगन दे रहे हो एंटी करप्शन का, लोगों में उम्मीद जागी नौजवानों में कि जी ये जो बार बार एग्ज़ाम कैंसिल हो रहे थे तो आपने बोला कि बड़े सख्ती से संज्ञान लिया जाएगा, तो नौजवानों में भी सोचा कि शायद कहीं कुछ हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, लेकिन फिर वो ढाक के तीन पात, वही जो जिन जमातों ने आगे पेपर बेचे हैं वही जमातें अगर दोबारा पेपर ले लेंगी तो फिर क्या भरोसा बनेगा। एक जगह कोर्ट स्टे करता है, दूसरा कोर्ट वेकेट कर रहे हैं, एक जज स्टे कर रहे हैं, दूसरा कोर्ट में वेकेशन हो रही है। लोगों का यकीन ही नहीं बन पा रहा कि ये जो हमने एग्जाम देना है ये कहीं दोबारा दूसरा कोई दूसरे बेंच में जाके या सुप्रीम कोर्ट तक ये रहेगा कि नहीं रहेगा। और सबसे बड़ी बात करप्शन की, हम जनाब समझ रहे हैं, हमने पिछले दिनों आपका, कल भी हमने एंटी करप्शन डे पे प्रोटेस्ट किया है। जनाब लोग शिकायत करने जाते हैं एसीबी के पास, अगर एसीबी हाथ मिला लेगी कल्प्रिट के साथ तो कहां जाएंगे लोग, विश्वास कहां रह जाएगा। आज एसीबी जो है शक के दायरे में, उन्होंने जनाब लीगल डॉक्यूमेंट एफिडेविट जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर महोदय विड्रॉ कर लिया कोर्ट के अंदर, which is illegal, नहीं कर सकते वो। उसमें लिखा था कि भाई साफ साफ के एक किलो सोना रिकवर किया गया रोहित शर्मा से, लेकिन कौन लेगा एक्शन जनाब? जब आप सिर्फ यहां तो अगर ये बात सिर्फ स्लोगन तक है फिर ठीक है ये सब कुछ, लेकिन अगर आप इसमें सच मायने में कोई वो चाहते हैं, मैं RSS के लोगों को भी अपील करूंगा, आप यूं तो बड़ी बातें करते हैं कि हम बड़ा साफ सुथरा समाज देने के लिए बात करेंगे, प्रधानमंत्री तक बात करेंगे, तो यहां कहां सोई है RSS? उनके लोगों, वो लोग तो कभी हुकूमत के, अपनी हुकूमत के खिलाफ भी प्रदर्शन करते थे। आप निकलो ना बाहर जाके देखो ना, रुपेश जी यहाँ आते हैं जनाब, रुपेश जी आप बाकी जगह तो कह रहे हैं, आप यहाँ पे भी तो देखो जब करप्शन कैसे कंट्रोल होगी। आप ही की सरकार है आज, यहाँ तो सिर्फ आप कह रहे हो कि गवर्नर साहब सिर्फ नारे जुमले देने हैं, बात काम नहीं करना इसके ऊपर। हम हम तो फेडअप हो गए हैं ये सिस्टम से अब।
सर, आप जम्मू प्रोविंस से ताल्लुकात रखते हैं, जम्मू प्रोविंस के कुछ ऐसे नेता हैं, चौधरी लाल सिंह जी की बात करें, अंकुर शर्मा की बात करें, वो कहते हैं जम्मू को सेपरेट स्टेट बना दो अगर जम्मू कश्मीर की डेवलपमेंट करनी है। इस पे आपका क्या रद्द अमल है? क्या जम्मू कश्मीर को अलग करना चाहिए?
मैं समझता हूं कि हर आदमी का अपना अपना ख्याल है, पर देख ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने देखना है, अब डिसाइड करें वो।
मतलब इस स्टेप को आप वेलकम करते हैं अगर जम्मू सेपरेट स्टेट बनती है, कश्मीर सेपरेट बनती है।
जहां उन्होंने लद्दाख को अलग कर दिया तो जम्मू को भी अलग कर दो, फिर सारे अपने अपने खुद मुख्तियार हो जाएं। ठीक है जी, वो अलग स्टेट, वो अलग स्टेट हो जाए, कर दें। अगर आपने अगर यहाँ स्टेट पूरी जैसे थी वैसे इकट्ठी करके दे दें हमको वापस। स्टेटहुड पहले, सबसे पहले आप स्टेट क्या है, आप स्टेटहुड दें हमको। बाकी ये मेरी व्यक्तिगत राय है, पार्टी की कोई ऐसी राय नहीं है, मेरी व्यक्तिगत राय है। तो मैं ये समझता हूँ कि पार्टी जो फैसला लेगी, पार्टी बड़े स्तर पर सोचती है। मैं तो ये समझता हूँ कि भाई कि जहाँ कश्मीर कहता है जम्मू हमारा हक खा गया, जम्मू कहता है कश्मीर हमारा हक खा गया, वो पैसे ज़्यादा लगा गए, ये पैसे कम लग गए, वो नौकरियां ज़्यादा खा गए, ये नौकरियां कम खा गए। अगर इन चीज़ों का अंत करना है तो Jammu should be a separate state.
Lal Singh के बंगलो खाली करवा दिए गए, महबूब मुफ्ती के करवा दिए गए, लेकिन भाजपा के जो अभी भी नेता हैं उनके पास हैं, उनसे नहीं खाली करवा। इस पे आप?
मैं कहता हूँ इससे ये दर्शाता है कि हाथी के दांत खाने के और और दिखाने के और। जम्मू कश्मीर राज्य के अंदर दो कानून चल रहे हैं, एक बीजेपी के लोगों के लिए अलग से कानून है और और दूसरा अपोजिशन के लिए अलग से कानून है। मैं आज लेफ्टिनेंट गवर्नर महोदय से कहूँगा कि आप कोर्ट का ऑर्डर है इम्प्लीमेंट कर दें कि भाई जो भी एक्स हैं सब अपना बंगला खाली कर दें। और इसमें कोर्ट को सो मोटो संज्ञान लेना चाहिए, उनको करना चाहिए कि एविक्शन सबकी हो, वाई पिक एंड चूज। और दूसरी सबसे बड़ी बात जनाब, हम मैं फिर बात उसी पे कहूँगा, अगर आपने एंटी करप्शन पे जनाब आपने एक बोला है, हम आपका साथ देने को तैयार हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर महोदय, लेकिन ये रोहित शर्मा का case is a fit case for deadwood. जनाब हम आपको ऐसे ऐसे, आप हमें बुला के पूछे, मैं कहता हूं पब्लिक डिबेट कराएं, मैं ऐसे ऐसे सबूत और ऐसे ऐसे लोगों को साथ लेके बैठूंगा कि आपके जमीन जमीन खिसक जाएगी पैरों तले के। जनाब कम से कम 200 करोड़ का घपला करा है बाहू तहसील के अंदर, सारे पटवारी उन्होंने वहां से अखनूर से ट्रांसफर करवा के यहां लगवा लिए। और जब एसीबी के हाथ जो हैं उनके आका तक पहुंचने लगे जो सेक्रेटरीट के अंदर बैठे हैं, तो एसीबी को आ, किस तरह से मजबूर किया गया, कौन सी वो चीज़ थी जिसने एसीबी ने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया करप्ट ऑफिस रोहित शर्मा से और उसका एफिडेविट कोर्ट से विड्रॉ करके उसकी जमानत साथ होकर करवाई। और जो हमारे आ, सरकारी वकील थे उन्होंने भी कुछ नहीं बोला, कोई संज्ञान नहीं लिया गया कि एक लीगल डॉक्यूमेंट जो है वो कैसे आ, आप विड्रॉ कर सकते हो। आपने पूरी इन्वेस्टिगेशन का सत्यानाश कर दिया जनाब, और विश्वास उठ गया लोगों का एसीबी से। मैं तो कहूंगा एसीबी को ओवरहाल कर दें जनाब, और वो जो करप्ट लोग हैं, जो जो ऐसी, this is a kind of a corruption when you are condoning the you know wrongs done by the tehsildar. आप उसके जो ऐब है उसको छुपाने में लगे हैं। आपने जो सोना पकड़ा एसीबी उसको आप छुपाने में लग पड़ी है। तो कौन कहाँ जाएगा विश्वास लोगों का? उठ गया विश्वास लोगों का एसीबी से।
बीच में सरकार हेल्प तो नहीं कर रही? सरकार का बीच में कुछ रोल है इसमें?
बिल्कुल। उसके जो रोहित शर्मा के आका सेक्रेटरीट के अंदर बैठे हैं, वो उसको आज बचाने का काम कर रहे हैं। और उन्होंने शरेआम धांधलियां की हैं, जो स्टेट लैंड थी, मेरे पास फोटो मौजूद है। रोहित शर्मा के आने से पहले जहां जहां स्टेट लैंड के बोर्ड लगे थे, वो सब गायब होके वहां पे कॉलोनियां कट रही हैं। खसरे कहीं के दिखाए जा रहे हैं, फर्द कहीं के कट रहे हैं। कोर्ट से स्टे ऑर्डर है, कोर्ट से स्टे ऑर्डर है, फलाना खसरा नंबर का फर्द नहीं काटा जाएगा, उसकी रेड एंट्री की जाएगी। लेकिन रोहित शर्मा उसका फर्द काटता है, क्योंकि वो पैसे खाता है मोटे। क्या मुझे समझ नहीं आती ये जेके एस करके उसके बाद अपने बच्चों को क्या शिक्षा देंगे कि हम कैसे माँ बाप थे। आप कैसे अपने बच्चों को मॉरल वैल्यूज देंगे जब आप खुद करप्शन में लिप्त हो गए थे। हम डंके की चोट पे कहते हैं, एक रुपए की भी हेरा फेरी अगर मेरे पॉलिटिकल कैरियर में हो तो मैं जनाब ये स्टेट छोड़ दूंगा।
टोनी जी, एक आखिरी सवाल आपसे रहेगा। बात करें जम्मू कश्मीर के बाकी मुद्दों की, वहाँ पे एक और मुद्दा आ गया रिजर्वेशन करके। आपने देखा होगा तमाम मुद्दों को बहका के भटका के वहाँ पे सिर्फ रिजर्वेशन का मुद्दा लाया। उस पे आम आदमी पार्टी का क्या स्टैंड है?
देखिए, हम हम लोगों के साथ खड़े हैं, हम हर उस मुद्दे के साथ खड़े हैं जो लोगों को हर्ट कर रहा है। लेकिन सरकार है, ये मुंह जोर सरकार है, ये मानती नहीं किसी की, कोई स्टैंड नहीं मानती, कोई कुछ नहीं मानती, ये कोर्ट को नहीं मानती, ये किसी को नहीं मानती। ये अपनी मनमानी वाली सरकार है, ये हिटलरी सरकार है। और जो इनको आज ठीक लगता है वही ये कर रहे हैं, चाहे वो हिंदू मुस्लिम का नफरत पैदा करके, चाहे पहाड़ी और गुज्जर की लड़ाई करा के, गुज्जर और बकरवाल की लड़ाई करा के, जैसे भी हो इलेक्शन जीतना है, देश के चाहे इतने इतने टुकड़े हो जाए।
क्या जीतने दोगे इस बार जम्मू कश्मीर में?
मुझे लगता नहीं है ये बीजेपी किसी खाब में सोई है। हाँ, मशीनें हो जाएं कंप्रोमाइज तो मैं कह नहीं सकता। अगर बैलेट से चुनाव हो तो इनकी एक सीट जीतना मुश्किल है आज की डेट में।
बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, ये थे हमारे साथ Taranjeet Singh Tony जी। एक बार फिर से हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं, उन्होंने अपना कीमती समय निकाला और हमारे प्रोग्राम में शिरकत की। उम्मीद है आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आया होगा। हमारी मजीद वीडियोज़ देखने के हमारे साथ बने रहें। खुदा हाफिज़।